नमस्कार वेब दुनियाने उसमें आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर वादों से पल्टे दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल ने कहां कि यदि पात साल में उनकी सरकार ने चुनाओं में कियेगे पचास फिसदी वादे भी पूरे कर दिये तो यह बुरा नहीं होगा एक सबा को सम्भूदित करते हुए केजरिवाल ने कहां कि पिछले दो मेहने में नोकर शाहों के साथ मेरा अनुभव काफी अच्छा रहा है आज मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि जब सरकार बनी थी तो इस बात को लेकर घबराहट थी कि क्या वे कर पाएंगे या क्या वे इतना कर पाएंगे भी या नहीं मुझे भरोसा है कि पास साल के अंदर यदि हम सो फिसदी वादे पूरे नहीं कर सके और यदि कम से कम 40 या 50 फिसदी वादे भी पूरे कर दिये तो यह बुरा नहीं हुगा आप से निकाले गए प्रशान भूशन और योगेंदर यादव आम अदमी पार्टी ने सोमवार देर रात बागी नेताओ, प्रशान भूशन और योगेंद्रयादो समेच चार को पार्टी विरोधी गती विधियो तदा घोर अनुशासन हिंता के आरोप में पार्टी से निश्कासित कर दिया इन नेताओ को दो दिन पहले पार्टी ने कारण बताओ नोटिस जारी किया था इन नेताओ को पार्टी से निकाले जाने का फैसला राष्टी अनुशासन समीती ने लिया जिसने कहां कि वो कारण बताओ नोटिस के लिए मिले जवाब से संतुष्ट नहीं है पार्टी प्रवक्ता दीपक बाचपई ने बताया पार्टी की राष्टिया अनुशासन समीधी ने प्रशान भूशन, योगेंद्र रयादव, आनंद कुमार तथा अजित ज्ञा को निकालने का फैसला किया है खालिदा जिया पर हमला बाल बाल बची बांगला देश की विपक्षी नेता खालिदा जिया को लेकर जा रही एक कार पर उसवक्त गोलिया चलाई गई जब वह मेयर के चुनाओं में किस्मत अजमार है एक उम्मिद्वार के पक्ष में प्रचार के लिए व्यस्त बजार में रुकी हमले में खालिदा जिया बाल बाल बच गई टीवी फुटेज में दिखाया गया कि कई लोग खालिदा के काफिले पर हमला कर रहे हैं बांगला धिश की राजनिती में उस हमले को एक खतरनाक मोड के तोर पर देखा जा रहा है मेर के जुनाव धाका में इस मेने के अंत में होने वाले हैं